Hello and welcome dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आप डेली वीडियो डालते होंगे या फिर हफ्ते में वीडियो डालते होंगे या फिर महीने में वीडियो डालते होंगे। अगर आपका youtube पर एक चैनल है तो आप यूट्यूबर कहलाए जाएंगे। तो मान लीजिए आप यूट्यूबर हैं और आप yt studio का उपयोग करते हैं, तो yt studio में कुछ दिन से एक प्रॉब्लम आ रही है। बहुत से मेरे यूट्यूबर भाइयों को ये मैसेज आ रहा है youtube की तरफ से, जिसमें लिखा है A bug may have impact some of your video description for videos that you are edit from 14 May 16 May, please check your video description. अगर ये मैसेज आपके पास आ रहा है तो इस मैसेज का क्या मतलब है और इस मैसेज को अगर आपको हटाना है तो यहाँ पर डिसमिस पर टच करने के बाद ये मैसेज हट जाता है। लेकिन अगर आप डिसमिस पर टच करने के बाद इसे हटा देते हैं तो ये मैसेज कभी भी आपको नहीं दिखेगा। और अगर आपने डिसमिस पर टच करने के बाद ये मैसेज हटा दिया है और आपको नहीं पता इसका मतलब क्या है, तो आपको अब क्या करना है, कैसे आपको पता लगेगा इस मैसेज का क्या मतलब था, हमें इसका फ़ायदा था या नुकसान था, सब कुछ मैं आपको इस video में बताने वाला हूं और इस मैसेज के बारे में विस्तार से मैं इस video में बात करने वाला हूं। youtube ने ये मैसेज हमें इसलिए भेजा है क्योंकि 14 मई और 16 मई को youtube में एक बग आ गया था, youtube में कुछ प्रॉब्लम आ गई थी, जिसकी वजह से कुछ यूट्यूबर्स की वीडियो पर इम्पैक्ट पड़ा है। और वो जो इम्पैक्ट है वो केवल youtube की तरफ से था। youtube ने भी ये माना है youtube की तरफ से कोई बग था और कुछ यूट्यूबर को 14 मई और 16 मई को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी है। आप भी उनमें से एक हो सकते हैं, क्योंकि कुछ प्रॉब्लम यूट्यूबर को हुई है, वो पता ही नहीं लगा है यूट्यूबर को कि हमारे चैनल में कुछ गड़बड़ है और क्या गड़बड़ थी वो youtube ने खुद अब जाके हमें बताया है। 14 मई और 16 मई को हमारे चैनल में कुछ गड़बड़ हुई थी। तो यहाँ पर youtube का स्पष्ट तौर पर कहना है आपको 14 मई से 16 मई तक चेक करना है आपने कौन-कौन सी वीडियो अपलोड की थी और 14 मई से 16 मई के बीच में जो वीडियो है उनकी जो डिस्क्रिप्शन है उसमें गड़बड़ हो गई है। आपको चेक करना है गड़बड़ हुई है या नहीं, क्योंकि सभी वीडियो पर और सभी चैनल पर गड़बड़ नहीं हुई है, किसी पर हुई है किसी पर नहीं हुई है। मैंने अपना चैनल भी चेक किया, मेरे चैनल पर गड़बड़ थी। गड़बड़ मेरे चैनल पर क्या थी, जैसे कि मैं अपने चैनल पर जाकर आपको दिखा देता हूं। तो मैंने yt studio में यहाँ पर कंटेंट पर टच किया है और मैं वीडियो नीचे स्क्रॉल करते करते 2 वीक पहले वाली वीडियो पर आ चुका हूं। आप यहां पर 2 वीक पहली वीडियो देख सकते हैं। हमारी ये जो 3 वीडियो है ये हमने 15 मई को अपलोड की थी और ये जो 3 वीडियो है ये हमने 16 मई को अपलोड की थी। तो 16 मई को जो भी हमने वीडियो अपलोड की थी वो यहाँ पर हम देख लेते हैं कौन सी स्थिति में है। तो 16 मई को जो हमने वीडियो अपलोड की थी इसका डिस्क्रिप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। तो यहाँ पर अब हम 15 मई वाली को चेक करते हैं। ये हमने 15 मई को अपलोड की थी, तो मैं यहाँ पर इनको चेक कर लेता हूँ ये कौन सी स्थिति में है। तो मैं यहाँ पर टच करता हूँ तो यहाँ पर इनकी जो डिस्क्रिप्शन है वो सही है, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है। अब मैं यहाँ पर चेक करता हूँ जो 14 मई को हमने वीडियो अपलोड किया था, मैं यहाँ पर अगर टच करता हूँ और यहाँ पर एडिट पर टच करता हूँ तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं हमारा जो डिस्क्रिप्शन है वो गायब हो चुका है, डिस्क्रिप्शन यहाँ से हट चुका है, डिस्क्रिप्शन मुझे दोबारा लिखना पड़ेगा। तो youtube की तरफ से ये प्रॉब्लम है, youtube की तरफ से ये बग था जो youtube ने फिक्स कर दिया है। लेकिन जिन यूट्यूबर भाइयों का डिस्क्रिप्शन डिलीट हो चुका है उन्हें डिस्क्रिप्शन दोबारा लिखना होगा, ये youtube ने हमें इन्फॉर्म करके बता दिया है। उम्मीद करता हूँ आपको video पसंद आया होगा। आने वाले समय में अगर आप और भी इसी तरह के video देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और video को लाइक जरूर कीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे अगली इसी तरह की नॉलेजेबल video में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और हमारी यह video देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।